I don't want any part of this.
So guys ये है Asus VivoBook 15 2020 i5 12 generation वाला laptop. अब Asus हर साल Vivobook में न्यू न्यू मॉडल्स को लॉन्च करता है और गाइज ये है 2022 वाला मॉडल जो कि आता है i5 12 generation processor के साथ में और इस laptop को लेकर काफी ज्यादा डिमांड होता है, specially office student, multimedia purpose, heavy task या फिर इवन अगर आप वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं, उन सभी को लेके जिन्हें गेमिंग laptop नहीं चाहिए होता है, वो सारे लोग इस laptop में काफी ज्यादा इंटरेस्टेड होते हैं। और क्योंकि ये 2022 वाला मॉडल है तो कुछ चीजें यहाँ पे इंप्रूव हुई है और कई सारी चीजों को यहाँ पे कट डाउन किया गया, यानी बहुत सारे ड्रॉबैक भी आपको देखने मिलेंगे, जिसे आगे चल के इस वीडियो में आप सभी को बताना हो तो मेक श्योर वीडियो को एंड तक देखते रहना, साथ में इस वीडियो को लाइक कर देना। और इसी के साथ में अगर अभी तक आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करें तो बिहाइंड the scenes के लिए एंड इन्फॉर्मेटिव रील्स के लिए आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। और सबसे पहले यहाँ पे स्टार्ट करते हैं इसकी Unboxing से और आपसे भी बताता हूँ कि अगर आप इस laptop को बाय करेंगे तो जो Unboxing एक्सपीरियंस है वो आप सभी को कैसे देखने मिलेगा। तो सबसे पहले आपको कुछ इस तरीके का बॉक्स देखने मिल जाएगा, काफी कॉम्पैक्ट सा, और जैसे आप इसे ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पे मेन laptop देखने मिल जाता है, साथ में कुछ आपको यहाँ पे यूजर मैनुअल गाइड्स देखने मिल जाएंगे अलग अलग तरीकों के। और इसी के साथ में आपका जो मेन चार्जर है और उसका एडेप्टर है वो आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगा 65 वॉट का। और कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पे बेसिक सा Unboxing देखने मिल जाता है इस laptop का। वेल, सबसे पहले मैं आप सभी को इसके मॉडल को लेकर क्लियर कर दूं क्योंकि इसे लेके आप में से बहुत ज्यादा लोग कंफ्यूज होते हैं। तो ये है Asus Vivobook 15 और जो इसका मॉडल नंबर है वो है X1502। Well, अब स्टार्ट करते हैं इसके Review को। और सबसे पहले यहाँ पे अगर बात करूं इसके डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी को लेके तो first of all different different colours आपको यहाँ पे इस laptop पे देखने मिल जाते हैं। जो मेरे पास यहाँ पे कलर है वो है सिल्वर वाला, जो कि थोड़ा सा व्हाइटिश वाला फीलिंग यहाँ पे देता है। और अगर बात करूं बाहर से तो जो इसका डिजाइन है वो आपको पे काफी प्लेन, काफी मिनिमल देखने मिल जाता है। टॉप में आपको पे Asus Vivobook का ब्रांडिंग देखने मिल जाएगा और साथ में अगर बात करूं चारों तरफ की तो आप देख सकते हैं काफी अच्छे से इसे बिल्डअप किया गया है। हालांकि हल्का सा फ्लेक्स आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है टॉप में भी और साथ में कीबोर्ड में भी। बाकी ओवरऑल जो बिल्डअप है वो आपको यहाँ पे पॉलीकार्बोनेट का देखने मिल जाएगा। जो बैक साइड वाला एरिया वो आपको यहाँ पे काफी अलग सा देखने मिल जाता है, अलग सा टेक्सचर आपको यहाँ पे देखने मिलता है कुछ इस तरीके का। और साथ में आपको यहाँ पे सिंगल फैन और विंड्स देखने मिल जाते हैं और राइट साइड में भी आपको यहाँ पे एयर इनटेक विंड्स देखने मिल जाते हैं। और इसी के अलावा जो laptop का बैक वाला पार्ट है यानी डिस्प्ले के नीचे वाला पार्ट, वहां पे भी आपको थोड़ा सा एरिया देखने मिल जाता है एयर एग्जॉस्ट के लिए। बाकी जैसे कि मैंने आपको बोला जो इसका वेट है वो है 1.7 केजी के आसपास। ये बहुत ज्यादा हैवी नहीं है और बहुत ज्यादा हल्का भी नहीं, क्योंकि एक फुल फ्लेश 15 इंच का laptop है तो जो वेट है वो कहीं ना कहीं काफी अच्छा है, काफी अच्छी तरीके से बैलेंस किया गया है। और इसके अलावा बात करूं ओवरऑल इसके बिल्ड क्वालिटी की, डिजाइन की, तो यार बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है, दिखने में काफी अच्छा लगता है। मटेरियल्स यहाँ पे काफी अच्छी क्वालिटी के यूज किए गए हैं एंड जो overall design and build quality वो प्राइस के हिसाब से आपको यहाँ पे अच्छा देखने मिल जाएगा। इसके अलावा बात करूं पोर्ट्स एंड बटन्स की तो राइट साइड में फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पे पावर इन वाला पोर्ट देखने मिल जाएगा और इसके अलावा आपको यहाँ पे HDMI वाला पोर्ट देखने मिल जाता है, जहां पे आप 4K 30 FPS तक का आउटपुट ले सकते हैं। बाकी इसके अलावा आपको यहाँ पे दो यूएसबी पोर्ट देखने मिल जाते हैं, यूएसबी 3.2 जेन 1 वाले, साथ में यूएसबी 3.2 जेन 1 वाला एक टाइप सी वाला पोर्ट देखने मिल जाएगा और इसके अलावा 3.5 mm ऑडियो जैक देखने मिल जाता है और साथ में लेफ्ट साइड में आपको एक यूएसबी पोर्ट देखने मिल जाता है, यूएसबी 3.2 जेन 1 वाला। बाकी इसके अलावा और कोई पोर्ट्स वगैरह आपको यहाँ पे देखने नहीं मिलते इस laptop में, जो कि मुझे यहाँ पे थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग लगा। जैसे कि इसमें एसडी कार्ड का स्लॉट देखने नहीं मिलता, चाहे फिर वो बड़ा वाला हो गया या फिर माइक्रो एसडी कार्ड हो गया। जितने भी कंटेंट क्रिएटर है, जैसे कि फोटोशॉप वगैरह यूज करते हैं या फिर वीडियो एडिटिंग करते हैं, उनके लिए मस्ट हो जाता है कि एक एसडी कार्ड का स्लॉट laptop के अंदर हो। अगर वो नहीं होता तो काफी ज्यादा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। तो ये एक चीज Asus वालों को ध्यान रखना चाहिए कि यार एटलीस्ट यहाँ पे एसडी कार्ड का स्लॉट तो दिया जाए। बाकी इसके अलावा कुछ इस तरह के आपको पोर्ट्स एंड बटन देखने मिल जाता है इस laptop के अंदर। बाकी अगर बात करूं उसके डिस्प्ले की, तो 15.6 इंच का आपको पे फुल एचडी डिस्प्ले देखने मिल जाता है, जो कि एंटी ग्लेयर है। 60 हर्ट्ज का आपको पे रिफ्रेश रेट देखने मिल जाएगा, साथ में 250 निट्स का आपको पे ब्राइटनेस देखने मिल जाता है और 45% आपको पे एनटीएससी कलर गैमेट देखने मिल जाता है और इसके अलावा टीयूवी रेनलेट सर्टिफाइड ये डिस्प्ले है। और आप ऐसे बहुत सारे लोग इसके पैनल के बारे में भी पूछते हैं, तो ये आईपीएस पैनल नहीं बल्कि टीएन पैनल है। और ये वाली चीज थोड़ी सी मुझे यहाँ पे फील हुई कि यार इस प्राइस पॉइंट में Asus को इस laptop में आईपीएस डिस्प्ले देना चाहिए था। लेकिन अगर बात करूं डिस्प्ले क्वालिटी की, तो डिस्प्ले आपको पे काफी अच्छा देखने मिल जाता है, कलर्स वगैरह अच्छे देखने मिल जाएंगे। हालांकि आपको पे जो कलर गैमेट है वो 45% का ही देखने मिलता है, तो अगर आप फोटोशॉप वगैरह या फिर कलर ग्रेडिंग ये सारी चीजें करते हैं तो आपको कहीं ना कहीं जो रिजल्ट है वो उतना अच्छा देखने नहीं मिलेगा। लेकिन अगर बात करूं मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस की या फिर व्यूइंग एक्सपीरियंस की, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं काफी अच्छा खासा आउटपुट आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगा। इवन अगर आप 4K video वगैरह भी देखते हैं तो भी आपको यहाँ पे क्वालिटी काफी अच्छी देखने मिल जाती है। जो आउटपुट है वो कहीं ना कहीं डिस्प्ले काफी बढ़िया देखने मिल जाता है। और अगर बात करूं ब्राइटनेस की, तो इंडोर के लिए यानी ऑफिस या फिर रूम वगैरह के लिए ब्राइटनेस इनफ है, आपको अच्छा खासा ब्राइटनेस देखने मिल जाएगा। अगर आप आउटडोर वगैरह में इसे यूज करेंगे, मोस्टली तो हम laptop को आउटडोर में उतना ज्यादा यूज नहीं करते, लेकिन अगर आप आउटडोर में इसे यूज करेंगे तो काफी डिसेंट सा आपको रिजल्ट देखने मिलेगा डिस्प्ले का। लेकिन जो ओवरऑल डिस्प्ले वो प्राइस पॉइंट के हिसाब से अच्छा आपको यहाँ पे आउटपुट निकाल के दे देता है। और एक बात और, जो इसका डिस्प्ले है उसे आप 150 डिग्री तक टिल्ट कर सकते हैं, यानी फोल्ड कर सकते हैं। एकदम से स्ट्रेट हो जाता है laptop फोल्ड करने के बाद में, और आप इसे अलग अलग तरीके से यूज कर सकते हैं जैसा भी आपका यूजेस हो। और ये एक चीज मुझे यहाँ पे काफी अच्छी लगी, क्योंकि इससे पहले जितने भी लैपटॉप्स आते थे Asus Vivobook 15 के सीरीज में वो इतना ज्यादा टिल्ट नहीं होते थे, लेकिन इसमें आपको ये ऑप्शन देखने मिल जाता है। बाकी इसके अलावा बात करते हैं इसके मेन हाईलाइटिंग पॉइंट की, जो कि इसका प्रोसेसर। वेल, इस laptop में आपको देखने मिल जाता है Intel i5 12 generation वाला प्रोसेसर, जो कि 1240p वाला प्रोसेसर है, जिसमें आपको 12 कोर्स और 16 थ्रेड्स देखने मिल जाते हैं, जिसमें से 4 पी कोर्स और साथ में 8 ई कोर्स देखने मिल जाते हैं। वहीं पे अगर बात करूं स्टोरेज की, तो इस laptop में आपको 8GB RAM देखने मिल जाता है। ये एक सिंगल चैनल रैम है जिसकी फ्रीक्वेंसी 3200 मेगाहर्ट्ज, और क्योंकि एक सिंगल चैनल रैम है तो आप यहाँ पे रैम को एक्सपेंड कर सकते हैं 16 जीबी तक, और साथ में 512 जीबी का NVMe PCIe Gen 3 वाला आपको यहाँ पे SSD देखने मिल जाता है। और अगर बात करूं उसके रीड एंड राइट स्पीड की, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं काफी अच्छा खासा स्पीड आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है। साथ में कनेक्टिविटी के लिए इस laptop में वाईफाई 6 और ब्लूटूथ 5.0 देखने मिल जाएगा। अब इन सब के लिए अगर बात करूं इसके परफॉर्मेंस को लेकर, तो रियल लाइफ में जो इसकी परफॉर्मेंस है वो आपको काफी अच्छी देखने मिल जाती है। फर्स्ट ऑफ ऑल laptop काफी जल्दी बूट अप हो जाता है, नहीं काफी जल्दी ओपन हो जाता है।
जैसे आप स्टार्ट करेंगे तो 9 से 10 सेकंड लगते हैं इसे स्टार्ट होने में, स्टार्ट हो जाता है अच्छे से। और इसके अलावा अगर आप इस पे कोई भी काम कर रहे हैं, मल्टीटास्किंग कर रहे हैं, हैवी टास्क कर रहे हैं, मूवी वगैरह देख रहे हैं, फोटोशॉप कर रहे हैं या फिर वीडियो एडिटिंग कर रहे हैं, आपको यहाँ पे ऐसा कोई दिक्कत देखने नहीं मिलती है। नॉर्मल से लेके हैवी टास्क के सारे काम ही काफी अच्छे से हैंडल कर लेता है एंड परफॉर्मेंस आपको यहाँ पे अच्छा निकाल के दे देता है। इवन अगर आप यहाँ पे 15 से 20 टैब्स खोल के रखेंगे क्रोम के तो भी आपको यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं होती है, आराम से उन्हें हैंडल कर लेता है। और इसके अलावा अगर बात करूं यहाँ पे गेमिंग को लेके, तो क्योंकि ये गेमिंग लैपटॉप नहीं है और गेमिंग यहाँ पे रिकमेंड भी नहीं करता हूं मैं, लेकिन अगर आप मॉडरेट गेमिंग करते हैं तो आप यहाँ पे गेमिंग कर पाएंगे इजिली। जैसे कि अगर आप इस लैपटॉप में जी टी ए 5 खेलते हैं तो सेवन ट्वेंटी पी पे आपको twenty five to thirty P S का परफॉर्मेंस देखने मिल जाएगा। और अगर आप उनमें से जो वैलोरेंट खेलते हैं तो इस लैपटॉप में आपको आराम से सिक्सटी एफ पी एस का सपोर्ट देखने मिल जाता है। साथ में मैंने कुछ परफॉर्मेंस टेस्ट भी किए हैं। अगर बात करूं सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री के स्कोर की, तो मल्टी कोर में आपको टेन थाउजेंड टू हंड्रेड तक का स्कोर देखने मिल जाता है और सिंगल कोर में आपको पे सिक्सटीन हंड्रेड फिफ्टी फोर का स्कोर देखने मिल जाएगा, जो कि काफी अच्छा है। और अगर बात करूं गीक बेंच स्कोर की, सिंगल कोर में फोर्टीन हंड्रेड तक का और साथ में मल्टी कोर में फोर्टी एट हंड्रेड तक का स्कोर आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगा, जो कि इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से अच्छा है। तो परफॉर्मेंस में आपको ऐसा कोई दिक्कत देखने नहीं मिलेगा, चाहे फिर आप एक स्टूडेंट है इसे कोडिंग के लिए ले रहे हैं या फिर बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशन के लिए ले रहे हैं, ऑफिस वर्क के लिए ले रहे हैं, एमएस ऑफिस वगैरह अगर आप करना चाहते हैं तो वो आपको वहाँ पे प्री इंस्टॉल देखने मिल जाता है, उसके लिए काफी अच्छा है। और अगर आप हैवी टास्किंग मल्टीमीडिया वगैरह यूज के लिए लेना चाहते हैं तो उसके लिए बेस्ट है। बाकी इसके अलावा अगर आप फोटो एडिटिंग, वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे आराम से कर पाएंगे। One zero eight zero sixty F P S वाले वीडियोस को आप यहाँ पे आराम से एडिट कर पाएंगे और जो एक्सपोर्ट टाइम है वो आपको पे डिसेंट से देखने मिल जाता है। बाकी अगर आपको कोई डाउट है परफॉर्मेंस को लेके तो नीचे कॉमेंट कर दीजिए, मैं उन सभी का आंसर कर दूंगा। और साथ में इस लैपटॉप में आपको Iris XE वाला ग्राफिक्स देखने मिल जाता है और इस चीज को लेकर काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी हो गई है। यानी बहुत लोगों का कहना है कि यार अमेज़न पेज पे Intel Iris XE graphic दिखा रहा है, लेकिन जब प्रैक्टिकल लाइफ में इस लैपटॉप को यूज करें और चेक करें तो इसमें इंटेल यूएचडी वाला ग्राफिक दिखाई दे रहा है। अब इस चीज को लेकर कैच है, यानी जो उसका रैम है वो है एट जीबी और ये एक सिंगल चैनल रैम है, तो इसमें जो Intel Iris XE graphic है वो सपोर्ट नहीं करता है, लेकिन इस लैपटॉप के अंदर वाला ग्राफिक्स आपको देखने मिल जाएगा, यानी Intel Iris graphics देखने मिल जाता है। और जैसे आप इसके रैम को अपग्रेड करेंगे सिक्सटीन जीबी तक जाएंगे तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे इनेबल हो जाता है और जो आपका लैपटॉप है वो Intel Iris XE graphic के साथ में वर्क करना स्टार्ट कर देगा। तो ये एक कैच था जो कि बहुत लोगों को मालूम नहीं था और बहुत सारे वीडियोस में आपको पता नहीं चला होगा कि जो Intel Iris XE वाला ग्राफिक्स है वो यहाँ पे सिर्फ सिक्सटीन जीबी रैम के साथ में वर्क करता है। बाकी सॉफ्टवेयर की बात करूँ तो आप सभी को पता ही होगा कि इसमें आपको Windows 11 out of the box देखने मिल जाता है, यानी प्री इंस्टॉल होकर आता है। तो ये एक चीज मुझे यहाँ पे काफी अच्छी लगती है, यानी जिस लैपटॉप में आपको ऑलरेडी प्री इंस्टॉल विंडोज 11 आता है वो काफी स्टेबल होता है, उसमें आपको बग्स वगैरह देखने नहीं मिलते हैं एंड प्रॉपर जो अपडेट्स वगैरह है वो भी आपको यहाँ पे देखने मिल जाएंगे। बाकी इसके अलावा सॉफ्टवेयर के मामले में आपको यहाँ पे वन ईयर का एंटीवायरस देखने मिल जाता है, साथ में जो एमएस ऑफिस है वो आपको पे प्री इंस्टॉल देखने मिल जाता है 2021 वाला। इसके अलावा बात करूं इसके कीबोर्ड्स एंड टच पैड को लेके, तो क्योंकि ये 15.6 इंच का लैपटॉप है तो फुल फ्लेज आपको यहाँ पे कीबोर्ड देखने मिल जाता है विद नंबर्स की। अब कुछ चीजें मैंने यहाँ पे नोटिस की है। फर्स्ट ऑफ ऑल जो इसके कीबोर्ड्स के बटन है वो तो आपको यहाँ पे अच्छे देखने मिलते हैं, लेकिन जो उनकी क्वालिटी है वो पिछले वाले से थोड़ी सी लो लग रही है मुझे यहाँ पे। बाकी इसके अलावा जो टाइपिंग एक्सपीरियंस वगैरह है वो आपको यहाँ पे अच्छा देखने मिल जाएगा, सारे इंपॉर्टेंट कीज देखने मिल जाते हैं जो कि Asus के सारे लैपटॉप में होते हैं। लेकिन एक सैड पार्ट ये है कि इस लैपटॉप में आपको बैकलिट कीबोर्ड देखने नहीं मिलता है। I don't know why Asus ने इसे हटा दिया, लेकिन यहाँ पे एक बैकलिट कीबोर्ड होना चाहिए था। प्रीवियसली जितने भी इस सीरीज में लैपटॉप आए हैं सभी में बैकलिट कीबोर्ड होते थे, लेकिन यहाँ पे बैकलिट कीबोर्ड को हटा दिया गया है। I don't know why. So ये वाली चीज मुझे यहाँ पे एक सबसे बड़ी ड्रॉबैक लगी इस लैपटॉप को लेके। बाकी इसके अलावा बात करूं इसके टच पैड की, तो ग्लास फिनिशिंग के साथ में ये आता है और एक अच्छे साइज का आपको यहाँ पे टच पैड देखने मिल जाएगा जहाँ पे सारे जेस्चर वगैरह काम अच्छे से कर जाते हैं। साथ ही इसके अंदर आपको एक फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने मिल जाता है जिसकी स्पीड आपको यहाँ पे अच्छी देखने मिल जाएगी। बाकी इसके अलावा बात करूं इस लैपटॉप में स्पीकर्स की, तो बॉटम फायरिंग आपको यहाँ पे डुअल स्पीकर्स देखने मिल जाते हैं सोनिक मास्टर के। और अगर बात करूं इनके आउटपुट की, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप सभी को सुना देता हूं रियल टाइम में कि जो इसका एक्सपीरियंस है वो कैसा देखने मिलता है। फुल वॉल्यूम पे कुछ इस तरह के आपको पे ऑडियो एक्सपीरियंस देखने मिल जाएगा। तो इस पॉइंट को ध्यान से सुनना, जो इसके स्पीकर्स है वो आपको यहाँ पे मॉडरेट देखने मिल जाते हैं, यानी बहुत ज्यादा लाउड नहीं और बहुत ज्यादा हल्के भी नहीं। लेकिन जो उसका आउटपुट है वो आपको तभी अच्छा देखने मिलता है जब आप इसे फ्लैट सरफेस पे या फिर टेबल वगैरह पे रखेंगे। लेकिन अगर आप ऐसे एनवायरनमेंट में जहाँ पे थोड़ी सी नॉइज है या फिर थोड़ा सा ओपन एरिया है तो वहां पे कहीं ना कहीं जो उसका लाउडनेस है वो आपको कम फील होगा। लेकिन अगर बात करूं ओवरऑल इसके स्पीकर्स को लेके, तो स्पीकर डिसेंट है, जो आउटपुट है वो बहुत ज्यादा अच्छा भी नहीं है और बहुत ज्यादा बुरा भी नहीं है। और अब बात कर लेते हैं इसके वेबकैम को लेके, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें कॉन्फ्रेंसिंग, वीडियो कॉलिंग या फिर मीटिंग वगैरह अटेंड करना पड़ता है जहाँ पे वीडियो क्वालिटी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पे एचडी वेबकैम देखने मिल जाता है सेवन ट्वेंटी पी वाला। और साथ में एक इंटरेस्टिंग चीज मुझे यहाँ पे ये लगी कि आपको यहाँ पे एक शटर बटन देखने मिल जाता है, शटर कंट्रोल देखने मिल जाता है कैमरा को ऑन ऑफ करने के लिए, यानी जब भी आपको ऐसा लग रहा है कि कैमरा ओपन नहीं रखना है तो आप इसे क्लोज कर सकते हैं। तो ये वाला चीज प्राइवेसी के हिसाब से मुझे यहाँ पे काफी सही लगा। और साथ में माइक भी अच्छा देखने मिल जाता है। और अगर बात करूं उसके वेबकैम की क्वालिटी की,
सो गाइस अभी ये जो वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है रिकॉर्ड हो रहा है इसके वेबकैम से कुछ इस तरीके का आपको पे वीडियो क्वालिटी देखने मिल जाता है। अच्छी खासी लाइटिंग के बाद में जो वीडियो क्वालिटी है वो कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा डिसेंट देखने मिलेगा सेवन ट्वेंटी पी में, लेकिन जो उसकी माइक क्वालिटी है वो कहीं ना कहीं आपको अच्छी देखने मिल जाती है। और साथ में प्राइवेसी के लिए मुझे यहाँ पे एक शटर बटन देखने मिल जाता है जिसे मैं यहाँ पे क्लोज कर सकता हूँ कुछ इस तरीके से जब भी मुझे यूज ना करना हो, और इसे ओपन भी कर सकता हूँ। तो ये एक मुझे यहाँ पे काफी अच्छा पॉइंट लगा। बाकी कुछ इस तरह के ओवरऑल आपको पे वीडियो क्वालिटी देखने मिल जाता है इसके वेबकैम से। और आप लोग कमेंट करके बताना कि आपको जो उसकी वीडियो क्वालिटी और साथ में ऑडियो क्वालिटी है वो कैसी लगी।
और गाइस अब बात कर लेते हैं इसकी बैटरी लाइफ को लेके। और क्योंकि ये गेमिंग लैपटॉप नहीं है, स्लिम एंड थिन है, ऑफिस पर्पस के लिए है, तो लोग यहाँ पे बैटरी लाइफ ज्यादा एक्सपेक्ट करते हैं। तो क्योंकि ये आता है आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन के प्रोसेसर के साथ में, और जो इंटेल के ट्वेल्व जनरेशन वाले प्रोसेसर है वो काफी ज्यादा एफिशिएंट है और साथ में पावरफुल तो है ही। तो अगर बात करूँ इसके बैटरी लाइफ की, तो first of all forty five watt hour का आपको यहाँ पे बैटरी देखने मिल जाता है और साथ में सिक्सटी फाइव वॉट का आपको पे चार्जिंग एडेप्टर देखने मिल जाता है इसे चार्ज करने के लिए। और अगर बात करूँ इसके बैटरी लाइफ की, तो अगर आप मॉडरेट यूजेस करते हैं, यानी नॉर्मल यूजेस करेंगे, नॉर्मल ब्राउजिंग करेंगे, मूवीज देख रहे हैं या फिर डॉक्यूमेंटेशन वगैरह ये सारी चीजें कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपको यहाँ पे साढ़े चार से पांच घंटे का बैटरी लाइफ आराम से देखने मिलेगा विद सिंगल चार्ज। लेकिन अगर आप इस लैपटॉप को हेवीली यूज करेंगे, हेवी टास्क करेंगे, वीडियो एडिटिंग करेंगे कंटिन्यूसली, तो कहीं ना कहीं आपको ढाई से तीन घंटे का बैटरी लाइफ देखने मिल जाएगा इस लैपटॉप में। तो डेफिनेटली जो बैटरी लाइफ है उसमें इंप्रूवमेंट हुई है और जो बैटरी लाइफ है वो इस प्राइस के हिसाब से आपको यहाँ पे अच्छा देखने मिल जाता है। और सबसे लास्ट में अगर बात करूं मेरे कंक्लूजन की, तो करंटली ये जो लैपटॉप की प्राइसिंग है वो है fifty seven thousand nine ninety rupees, यानी फिफ्टी एट थाउजेंड के आसपास।
साथ में आपको बैंक ऑफर्स वगैरह देखने मिल जाएंगे हजार पंद्रह सौ रुपए के। तो अगर सारी चीजों को मिला के बोलूं तो लैपटॉप वैल्यू फॉर मनी है। कई सारी चीजें आपको यहाँ पे लैपटॉप में अच्छी देखने मिल जाती है, यानी अगर आपको परफॉर्मेंस अच्छा चाहिए तो आपको डेफिनेटली जो परफॉर्मेंस है वो काफी अच्छा देखने मिल जाएगा। जो इस लैपटॉप की मेन यूएसपी है वो है Intel i5 with 12 generation processor, और ये एक अकेला लैपटॉप है जो कि इस प्राइस पॉइंट में Asus की तरफ से आपको Intel i5 12 generation वाला प्रोसेसर देता है। बाकी इसके अलावा कुछ ड्रॉबैक्स भी है, जैसे कि फर्स्ट ऑफ ऑल जो इसका कीबोर्ड है उसमें आपको बैकलिट कीबोर्ड देखने नहीं मिलता है, माइक्रो एसडी कार्ड का स्लॉट देखने नहीं मिलता, जो कि पर्सनली मेरे लिए काफी ज्यादा बड़ा डिसअपॉइंटिंग पॉइंट है, क्योंकि मैं एक कंटेंट क्रिएटर हूं तो मुझे डायरेक्टली एसडी कार्ड इसमें इंस्टॉल करना है, तो उसके लिए ऑप्शन देखने नहीं मिलता है। और साथ में जो Intel Iris XE graphics है उसे कहीं ना कहीं एक्टिवेट करने के लिए मुझे यहाँ पे सिक्सटीन जीबी रैम को इंस्टॉल करना होगा। तो ये कुछ ऐसे ड्रॉबैक्स है जिन्हें अगर आप इग्नोर करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको ओवरऑल काफी अच्छा खासा पैकेज देखने मिल जाता है इस लैपटॉप में। बाकी जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसकी प्राइसिंग है fifty seven thousand nine ninety rupees और ये अमेजोन पे अवेलेबल है, और अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं तो उसका डायरेक्ट बाय लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन देखने मिल जाएगा। साथ में इस पर्टिकुलर मॉडल में आपको आई थ्री वाला वेरिएंट देखने मिल जाता है, सिक्सटीन जीबी रैम वाला वेरिएंट देखने मिल जाएगा, और साथ में फिफ्टी फाइव थाउजेंड से लेकर सिक्सटी थाउजेंड के बीच में कुछ ऐसे और लैपटॉप्स को भी मैंने यहाँ पे रिकमेंड किया है जो आप बाय कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको राइजन वाला प्रोसेसर चाहिए तो इसका एक और पर्टिकुलर मॉडल जिसमें फिफ्टी सिक्स हंड्रेड वाला राइजन वाला प्रोसेसर देखने मिल जाता है, जहां पे आपको बैकलिट कीबोर्ड भी देखने मिल जाएगा और उसकी pricing fifty four thousand nine ninety rupees है। साथ में अगर आप उनमें से जो कंटेंट क्रिएटर है जिन्हें फोटोशॉप वगैरह फोटो एडिटिंग करना है, कलर ग्रेडिंग करना है और साथ में डिस्प्ले काफी प्रीमियम चाहिए तो आपको एक ओलेड वाला मॉडल भी देखने मिल जाएगा। और अगर बात करूं इसके बेस्ट अल्टरनेट की तो इसका जो प्रीवियस वर्जन था वो अभी भी काफी अच्छा ऑप्शन है। बाकी इसके अलावा दो तीन और अल्टरनेट लैपटॉप्स को मैं आप सभी को ऑप्शन दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में जो कि इससे कंपीट कर सके। बाकी जैसे कि मैं आप सभी को बोला कि सारे के सारे लैपटॉप्स के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने मिल जाएंगे, तो मेक श्योर उन्हें चेकआउट कर लेना। बाकी अगर आप इस वीडियो को यहाँ तक देख रहे हैं तो आप सभी के लिए एक प्लस पॉइंट, अगर आपको कोई डाउट हो और अगर आप मुझसे पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हैं या फिर आप कंफ्यूज है कि किस लैपटॉप को बाय करूं, क्या बजट में कौन सा लैपटॉप लेना चाहिए, अगर आपके ये सारे डाउट्स है तो आप डायरेक्टली मुझे डीएम कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे और मैं डेफिनेटली वहां पे आप सभी क्वेश्चन का आंसर करूंगा और आप सभी की हेल्प करने की कोशिश करूंगा। और ये उन लोगों के लिए था जिन्होंने इस वीडियो को यहाँ तक देखा। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही। होपफुली आप सभी को इस लैपटॉप का रिव्यू पसंद आया होगा। बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में और कमेंट करके बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और साथ में ये लैपटॉप कैसा लगा। और मैं ऐसे बहुत सारे वीडियोस लाता रहता हूँ, तो अगर आप ऐसे और वीडियोस देखना चाहते हैं देन मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहे। और मैं मिलता हूँ ऐसे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।